सभी गुरुवरों को प्रणाम, स्वागत है आप सबका Guruvar Classes में। आज हम चर्चा करने वाले हैं सीट अलॉटमेंट किस तरीके से होता है और जो ये भ्रांतियां हैं ओवरलैपिंग से रिलेटेड, उसके बारे में बात करेंगे। आज जो अखबार में न्यूज़ आई है तो बहुत लोग डर गए हैं, तो उसे मैंने सोचा थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं कि क्या सिस्टम है। देखो, ओवरलैपिंग का मतलब जो जनरली लिया जाता है वो ये लिया जाता है कि जनरल की सीटों में ओबीसी और एससी का आना, ठीक है, तो वो तो ज़रूर होगा, पर एक थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से होगा। पूरी वीडियो सुनना, समझ जाओगे अच्छे तरीके से क्या क्या सिस्टम होने वाला है। एक एग्जाम्पल से एक प्रॉब्लम सम, एक बात समझो कि पहले प्रॉब्लम आई कहाँ से। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में क्या हुआ कि जनरल की कट ऑफ लगाई, मान लो उन्होंने कट ऑफ लगाई, इसी भर्ती में अगर एग्जाम्पल लूँ, उनहत्तर हज़ार में कट ऑफ लगाई अड़सठ जनरल की, तो क्या होगा, अड़सठ से ऊपर जितने भी हैं, चाहे वो ओबीसी हैं चाहे वो एससी हैं, सारे जनरल में काउंट होंगे। ये सिस्टम था। तो हुआ क्या था, किसी के मान लो 67.9 है, तो वो क्या हुआ, जनरल में फंस गया। जनरल में फंसा पर आया सबसे नीचे, तो उसे क्या होता था, बहुत दूर जिला मिलता था, ठीक है, ऐसा ही होता क्योंकि जनरल लिस्ट में तो सबसे नीचे है। पर इस बार थोड़ा डिफरेंट करा जाएगा, अप्रोच थोड़ी डिफरेंट रहेगी। कैसी अप्रोच रहेगी उसे एक एग्जाम्पल से समझेंगे। तो मान लो एक लड़का है मिस्टर वाई, ठीक है, अब मिस्टर वाई ने अपनी प्रेफरेंस दी है, जो आवेदन लिए जा रहे हैं एक्स को वाई के ऊपर, मतलब उसने एक्स पे भरा है एक नंबर और वाई पे भरा है दो नंबर, ठीक है, मतलब पहले उसे एक्स चाहिए, एक्स जिला चाहिए और उसके बाद उसे जेड जिला चाहिए, जेड को दिया उसने दूसरा नंबर। अब क्या समस्या हुई, समस्या ये हुई, टोटल मान लो एक्स जिले में हज़ार वैकेंसी थी, जिसमें जनरल 500, ओबीसी 270, एससी एसटी 230। तो इन्होंने क्या करा, अब इसके दो केस बन सकते हैं। मिस्टर वाई का जब नंबर आया वो आया पंद्रह हज़ार चार सौ इकतीसवें नंबर पे, पंद्रह हज़ार चार सौ इकतीसवें नंबर पे नंबर आया और उनका गुणांक बैठा 69.83। अब ओबीसी के हैं मिस्टर वाई, जिन्हें टेट मेरिट में भी छूट मिली थी, सुपर टेट में भी 90 नंबर पर पास मिले थे, ठीक है। उसके बाद अब क्या हुआ, अब इसके साथ, इस बंदे के साथ, मिस्टर वाई के साथ दो केस बन सकते हैं। पहला केस, पहला केस बनेगा कि जनरल में एक सीट है या एक से अधिक सीटें हैं, ओबीसी की 270 सीटें खाली हैं, एससी एसटी की 230 सीटें खाली हैं। एससी एसटी की सीट से तो उससे तो मतलब है नहीं, उससे मतलब है जनरल सीट से या ओबीसी सीट से। अब चूंकि जनरल में एक सीट खाली है तो उसे जनरल की सीट दे दी जाएगी, प्रॉब्लम खत्म। दूसरे जिले, जिले जेड का जिक्र ही नहीं आया, जिला जेड भी ऐसा ही है जिसमें हज़ार वैकेंसी है, जिसमें 500 जनरल है, 270 ओबीसी है, 230 एससी एसटी है। जनरल में इसमें भी दो सीटें खाली थी, पर इसका जेड से मतलब ही नहीं है मिस्टर वाई का। क्यों? क्योंकि उसे पहली ही प्रेफरेंस में जगह खाली मिल गई, ठीक है। अब दूसरा केस, दूसरे केस में क्या हुआ, मान लो जनरल में सीटें ही खत्म हो गई, उसमें पंद्रह हज़ार चार सौ इकतीसवां नंबर है ना उसका, तो हो सकता है कि जनरल में तब तक सीटें ही खत्म हो गई हूँ उस जिले की, उस जिले की। तो अगर अड़सठ हज़ार पाँच सौ होती तो क्या होता, तुरंत यहां से कूद के इसे जिला मिल जाता जेड। पर इस बार ऐसा नहीं होगा। इस बार क्या होगा, अगर जीरो सीट है तो उसकी कैटेगरी में देखो, कैटेगरी है उसकी ओबीसी, ओबीसी में पूरी दो सत्तर सीटें हैं, तो उसे ओबीसी में से एक सीट मिल जाएगी।
तो उसे ओबीसी में से एक सीट मिल जाएगी, यहाँ हो जाएगी दो सौ उनहत्तर सीटें खाली और एक सीट उसे यहाँ मिल जाएगी। ठीक है, ये हो रहा है उनहत्तर हजार में। मतलब क्या, अगर कोई कैंडिडेट कोई जिला लेना चाहता है और उसकी सीट्स वहाँ नहीं है, जनरल की सीट्स वहाँ अगर उपलब्ध हैं, तो वो जनरल की कैंडिडेट की तरह ही ट्रीट करा जाएगा। ओवरलैपिंग हो गई। पर अगर जनरल की सीट नहीं है उस जिले में तो उसे ओबीसी की सीटों में डाल दिया जाएगा। ये आपके भले के लिए हो रहा है। पिछले बार के अड़सठ हज़ार पाँच सौ के बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो इसी प्रक्रिया के तहत फंस गए थे। तो क्या हुआ था, वो सारे बहुत दूर डिस्ट्रिक्ट में, दूर जिलों में भेज दिए गए। ठीक है, तो इस बात का ये एक चीज़ है, ये आपको ध्यान रखनी है, ये चीज़ें क्लियर रखनी है कि आपको ओबीसी की कोई भी रिजर्वेशन से जो भी फायदे मिलते हैं उससे कोई फायदे मिलने से नहीं रोक रहा है। ये आपके भले के लिए काम करा जा रहा है, नहीं तो वो तो सिंपल कर सके कि मान लो इसमें जीरो सीट है तो तुम्हें जनरल में रख के जेड जिला भेज देते, क्योंकि जेड जिले में एक सीट खाली है। पर वो तुम्हारी प्रेफरेंस देखते हुए अगर तुम्हें पहले एक्स जिला चाहिए तो अगर एक्स में जनरल में सीटें नहीं हैं तो वो ओबीसी की सीटों में आपका, आपको डाल देंगे। अब मान लो ओबीसी में भी सीटें ना होती, अब आप कह रहे हो ना कि गुणांक का कैसे खेल होगा, ओबीसी में भी इसमें इस जिले में सीटें नहीं है। ठीक है, तीसरा केस कंसिडर कर ले रहे हैं, यहाँ भी जीरो सीटें हैं, यहाँ भी जीरो सीटें हैं, एस सी टी की सीटों से मतलब नहीं है। अब मान लो उसकी जनरल में भी सीट नहीं है मिस्टर एक्स की इस जिले में, ओबीसी में भी सीटें नहीं है, तो क्या होगा, तो इसे फिर दोबारा जनरल कैटेगरी में ट्रीट करा जाएगा। तो ओवरलैपिंग क्या इस, इस, इस कॉन्सेप्ट में ओवरलैपिंग है, है इस कॉन्सेप्ट में ओवरलैपिंग है, है। ये आपके फायदे की चीजें हैं, बेमतलब में यूपी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर रहे हो आप कि ये अलाउ कर दिया, ये अलाउ कर दिया और दो योगी को वोट, तो ये चीज़ें सही नहीं है। पहले चीज़ को समझे, चीज़ क्या है, तो ये आपके फायदे की चीज़ है। अच्छा, अगर आपको ये चीज़ समझ में आ गई हो, मैं ज़्यादा समय नहीं खाऊंगा, मुझे लगता है समझ में आ गई, नहीं समझ में आई तो एक बार फिर से वीडियो देख लेना। सार यही है कि पहले जनरल की सीटें मिलेंगी, नहीं होंगी तो ओबीसी की सीटें मिलेंगी, उसमें भी नहीं होंगी तब दूसरे जिले में आवंटन होगा। तो ये आपके फायदे की चीज़ है, मतलब आपकी प्रेफरेंस जल्दी मिल जाएगी। अगर चीज़ें जरा सी भी क्लियर हुई हो और आपको कन्फ्यूजन लग रहा हो, मैं दूर कर पाया हूँ, तो वीडियो को शेयर कर देना ग्रुपों में सारे, ताकि कन्फ्यूजन कम से कम हो। ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और एक लाइक करोगे तो अच्छा लगेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।